फिर आ गया हूं लेके आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियो जिसका नाम है how to send webinar reminders 15 minutes before on WhatsApp. Okay, आज के वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि जो भी लोग वेबिनार्स करते हैं, मीटिंग्स करते हैं, है ना, और जो जितने भी अटेंडीज उनके रहते हैं, जो रजिस्ट्रेशन करते हैं उनके वेबिनार के लिए, कई बार होता है कि वो लोग पूरे के पूरे अटेंड नहीं कर पाते हैं। एक बड़ा रीजन ये है कि वो लोग भूल जाते हैं, है ना, कि हमें ये वाला जो है वेबिनार अटेंड करना था, इसके लिए हमने रजिस्ट्रेशन किया था। तो उन लोगों के लिए एक रिमाइंडर मैसेज जो है आप लोग सेंड कर सकते हैं ऑटोमेटिकली, आपको खुद नहीं करना, चाहे वो हजारों लोग क्यों ना हो, हजारों लोगों को एक साथ आपके वेबिनार के स्टार्ट, वेबिनार या मीटिंग जो भी है उसके स्टार्ट होने से 15 मिनट पहले एक मैसेज जो है उनके WhatsApp पे शेयर हो जाएगा कि सर आपका ये जो वेबिनार है ये स्टार्ट होने वाला है 15 मिनट बाद शार्प इतने बजे, और ये रही इसकी ज्वाइनिंग लिंक, आप जाके प्लीज ज्वाइन कर लीजिए। ऑटोमेटिकली होगी ये पूरी प्रोसेस, आपके इन्वॉल्वमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। With the help of Pabbly Connect ये पॉसिबल है, क्योंकि ये दोनों डिफरेंट टाइप के एप्लीकेशंस हैं और इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन है नहीं। और Pabbly Connect का तो काम ही यही है कि वो अलग-अलग तरह के एप्लीकेशंस को लाके आपस में जोड़ देता है। ऊपर से 100 टास्क मंथली के फ्री देता है और फ्री में हम अकाउंट भी बना सकते हैं। तो फिर देर किस बात की है, आइए मेरे साथ, मैं आप लोगों को सिखाता हूं कि कैसे आप भी मेरी तरह इस Automation को सेट करके अपना टाइम और मनी दोनों सेव कर सकते हैं। पूरी प्रोसेस बताऊंगा, कहां क्या करना है क्या नहीं, अभी अपनी स्क्रीन पर।
सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com. Okay, ये है ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करूंगा साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूंगा साइन इन पे, लॉग इन कर लूँगा। ओके, फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूंगा एक्सेस नाउ पर। Then open हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। ओके, डैशबोर्ड ओपन होगा तो राइट हैंड साइड में एक ऑप्शन आएगा क्रिएट वर्कफ्लो का। ओके, सो मैं क्लिक करूंगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। ओके, सो मैं नाम दे देता हूं अपने वर्कफ्लो को Google calendar to WhatsApp. Okay, मैंने नाम दे दिया गूगल कैलेंडर टू WhatsApp. आप चाहें तो कुछ और नाम भी दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो।
टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे गूगल कैलेंडर के अंदर जब भी कोई न्यू इवेंट क्रिएट हो, जब भी हम कोई वेबिनार क्रिएट करें, कोई मीटिंग क्रिएट करें, तो ऑटोमेटिकली उसके जितने भी अटेंडीज़ हैं उन सभी को उस इवेंट चालू होने से पहले, उस वेबिनार के चालू होने से 15 मिनट पहले एक WhatsApp मैसेज शेयर हो जाए कि सर 15 मिनट बाद ये वेबिनार स्टार्ट होने वाला है, आप प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिएगा, इस तरह से। ओके, सो ऐसा चाहते हैं हम। ऐसा करने के लिए हमें सबसे फर्स्ट एप्लीकेशन में हमारी चूज़ करना होगा गूगल कैलेंडर को। सर्च किया, चूज़ कर लिया मैंने गूगल कैलेंडर को। देन ट्रिगर इवेंट में हम चूज़ करेंगे न्यू इवेंट को, ठीक है। देन क्लिक कर देंगे कनेक्ट पे, देन ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Google Calendar पे। देन गूगल अकाउंट चूज़ कर लेंगे, जिस भी गूगल अकाउंट के गूगल कैलेंडर को हम इंटीग्रेट करना चाहते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Okay, so connection successfully हो गया है, है ना। जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड है मेरा गूगल कैलेंडर Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है कैलेंडर की। तो कैलेंडर के अंदर मैं जैसे क्लिक करता हूँ तो मेरे जितने भी कैलेंडर्स हैं उन सभी के नाम आने लगते हैं। उनमें से एक कैलेंडर है वेबिनार नाम का। ओके, सो ये वेबिनार नाम का कैलेंडर मैं चूज़ कर लेता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं ये सारे मेरे कैलेंडर्स हैं और ये वेबिनार नाम का कैलेंडर मैंने चूज़ कर लिया है, है ना। मैं चाहता हूँ कि जब भी इस वेबिनार नाम के कैलेंडर में कोई न्यू इवेंट क्रिएट हो तो Pabbly Connect के पास उसका डेटा कैप्चर हो जाए। चलिए, तो उससे पहले हम एक इवेंट क्रिएट कर लेते हैं। मैं चलता हूँ अपने गूगल मीट पे और यहाँ पे एक न्यू मीटिंग जो है मैं क्रिएट करता हूँ, है ना। यहाँ से आप अभी क्रिएट कर सकते हैं, इंस्टेंट मीटिंग भी कर सकते हैं या फिर आप शेड्यूल कर सकते हैं। ओके, तो मैं स्केड्यूल करूँगा in Google Calendar, schedule in Google Calendar, है ना। वेबिनार ही समझ लीजिए इसको, मीटिंग वेबिनार सेम जो है प्रोसेस रहेगी दोनों में, सिंपल, ठीक है। सो मैं यहाँ पे जो है वेबिनार लिख देता हूँ, webinar for for stock market. Okay, एक सिंपल सा मैंने यहाँ पे टाइटल दे दिया। देन मैं यहाँ से डेट जो है सिलेक्ट कर लूँगा कि कब है। ओके, सो ट्वेंटी फोर्थ मई को होगा ये। ओके, टाइमिंग रहेगी three P M to four P M. Okay okay है ना, आ, और यहाँ पे एंड डेट ये रहेगी, ठीक है। सो यहाँ पे हमें रिपीट नहीं करना है, डज नॉट रिपीट, अगर आप करना चाहते हैं तो इसे कर सकते हैं। इवेंट डिटेल्स, ओके, यहाँ से आप लोकेशन दे सकते हैं, है ना। और यहाँ पे आप जो है कैलेंडर सेलेक्ट कर सकते हैं अपना। तो मैंने जैसा कि बताया आपको वेबिनार वाला कैलेंडर मैंने सेलेक्ट करूँगा क्योंकि मैंने उसी को क्रिएट किया है इस पर्टिकुलर वर्कफ्लो के लिए, ठीक है। देन नीचे आ जाऊँगा और यहाँ पे अगर आप डिस्क्रिप्शन देना चाहें तो आप डिस्क्रिप्शन भी दे सकते हैं। मैं इसको स्किप करके जस्ट क्लिक करूँगा सेव पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे गूगल कैलेंडर के अंदर ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई को एक इवेंट क्रिएट हो गया है थ्री पी एम को, जिसका नाम है webinar for stock market. Okay, ठीक है। अब आता हूँ Pabbly Connect पे और क्लिक करता हूँ सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। तो रिसेंटली जो भी इवेंट क्रिएट हुआ होगा मेरे गूगल कैलेंडर में वो मेरे सामने आ जाएगा। तो रिसेंटली हमारे गूगल कैलेंडर के अंदर यही वाला वेबिनार, यही वाला इवेंट जो है क्रिएट हुआ है और कोई इवेंट है ही नहीं। ओके, तो देखते हैं इसकी डिटेल्स कैप्चर की कि नहीं Pabbly Connect ने। यस, जैसे कि मैंने नाम दिया था webinar for stock market. Okay, create date time, okay, है ना, आपके सामने है कब क्रिएट हुआ है। ओके, देन स्टार्ट कब होगा उसकी डेट, स्टार्ट कब, time zone, okay, end date time, end date time zone, okay, है ना, सारी की सारी डिटेल्स लगभग Pabbly Connect ने अपने पास कैप्चर कर ली हैं। ओके, सो अब मैं चाहता हूं कि मेरे जितने भी अटेंडीज़ हैं जो इस वेबिनार के अंदर हिस्सा लेने वाले हैं, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया है, जिनका डेटा मैंने अपनी इस गूगल शीट्स में ऐड करके रखा है, ये सारे जो अटेंडीज़ हैं इन सभी ने रजिस्ट्रेशन किया है मेरे वेबिनार के लिए, ये सब उन सभी के WhatsApp नंबर है। तो मैं चाहता हूँ इन सभी को वेबिनार चालू होने से 15 मिनट पहले एक WhatsApp मैसेज जो है इनके WhatsApp नंबर पे सेंड हो जाए, ताकि ये लोग सभी जो है ज्वाइन कर सकें। अगर भूल जाएं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि लोग भूल जाते हैं उनके बिजी शेड्यूल की वजह से, तो यहाँ पे हम पंद्रह मिनट पहले एक मैसेज भेजेंगे तो उनको एक रिमाइंडर हो जाएगा और वो आके ज्वाइन कर लेंगे हमारा वेबिनार। ठीक है, तो यहाँ पे लगभग सारी डिटेल्स Pabbly Connect ने कैप्चर कर ली है, है ना। अब मैं इस गूगल शीट्स को इंटीग्रेट कर देता हूँ सबसे पहले तो Pabbly Connect से। ओके, गूगल शीट्स को इंटीग्रेट करने के लिए मैं प्लस बटन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे चूज़ कर लूँगा गूगल शीट्स को, सर्च करूँगा, चूज़ कर लूँगा गूगल शीट्स को, क्योंकि गूगल शीट्स में ही सारे अटेंडीज़ का डेटा है, है ना। एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा गेट रोज़ को, क्योंकि मुझे डेटा चाहिए जो भी मेरी गूगल शीट्स में, जो भी इन रोज़ के अंदर डेटा है, इन सभी का मुझे डेटा चाहिए। That's why मैंने चूज़ किया गेट रोज़ को। कनेक्ट पे क्लिक करूँगा कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Google Sheets पे, देन अपना गूगल अकाउंट चूज़ कर लूँगा जिस गूगल अकाउंट में मेरी गूगल शीट्स मौजूद है। कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Successful हो गया है कनेक्शन, है ना। जैसा कि आप अभी देख पाएंगे कनेक्टेड शो हो रहा है हमारे सामने, है ना। सिलेक्ट स्प्रेडशीट पे क्लिक करके मैं देखूंगा कि मेरे सभी स्प्रेडशीट के नाम आ रहे हैं मेरे सामने। तो अभी मैं वेबिनार अटेंडीज़ वाली स्प्रेडशीट जो है सिलेक्ट कर लूँगा। <clears throat> यही नाम है जिसके अंदर वेबिनार अटेंडीज़ की डिटेल्स हैं, तो ये वाली स्प्रेडशीट मैं सिलेक्ट कर लूँगा सिंपली। देन शीट, एक ही शीट है शीट वन नाम की, तो वो बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट हो जाएगी, जो कि हो गई है क्योंकि कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं है, ठीक है। देन अब मुझे Pabbly Connect को रेंज बतानी है कि आपको कहाँ से लेके कहाँ तक का डेटा पिक करना है। नीचे साफ साफ दिया है you can use A two colon D to get all field row. Okay, so ये ए टू डी टू क्या है मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। ये रेंज बताने का तरीका है, ठीक है। ए टू मतलब ये यहाँ पे मैंने इस पर क्लिक किया तो ए टू आ गया, और अगर मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक सिलेक्ट किया तो ए टू सी एटीन हो गया। इसका मतलब ये है कि ए कॉलम टू रो और सी कॉलम एटीन्थ रो। ओके, इसका मतलब ये हुआ। अगर मैं ये फार्मूला कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा तो इसका मतलब ये होगा कि मैं Pabbly Connect को बोलूँगा कि आपको A two, A column two row से लेके सी कॉलम एटीन्थ रो तक का डेटा पिक करना है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि पूरी गूगल शीट्स का डेटा पिक करे, और अगर फ्यूचर में मैं और भी अटेंडीज के नाम यहाँ पे ऐड कर देता हूँ तो उनका भी डेटा जो है Pabbly Connect पिक करे और उनको भी WhatsApp पे मैसेज सेंड करे। तो ऐसा करने के लिए मुझे क्या करना होगा, ये वाली तो बतानी होगी रेंज ए टू से लेके सी कॉलम बताना होगा, रो नहीं बतानी होगी। Okay, so A two colon C में लिख दूंगा तो इसका मतलब ये होगा कि जितनी भी डिटेल्स मैं अपनी गूगल उस गूगल शीट्स में ऐड करूंगा वो सारी की सारी कैप्चर होंगी, ठीक है। A to C, A two colon C मैंने यहाँ पे लिख दिया। देन अब मैं क्लिक करूंगा सिंपल रिस्पॉन्स ऑफ करके save and send test request पे, तो उस गूगल शीट्स का सारा का सारा डेटा मेरे पास आ जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे सारा का सारा डेटा मेरे पास यहाँ पे Pabbly Connect ने कैप्चर कर लिया है। लेकिन ये डेटा अभी अरे फॉर्मेट में है ना, हौच पौच है और अभी ये मेरे किसी काम का नहीं है। तो इसको काम का बनाने के लिए मैं Pabbly Connect के एक फीचर का यूज़ करूँगा जिसका नाम है इटरेटर, है ना। सर्च करूँगा इटरेटर को, इटरेटर मुझे जो है रो वाइज डेटा दे देगा, है ना, एकदम परफेक्ट सेग्रीगेट तरीके से। सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पर क्लिक करूंगा तो मुझे रो वाइज एक पर्सन का डेटा मिल जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे सबसे ऊपर एडम स्मिथ और उनका फ़ोन नंबर यहाँ पे Pabbly Connect के पास कैप्चर हो गया है। तो आप बोल रहे होंगे यहाँ पे तो एक ही इंसान का डेटा कैप्चर हुआ है, हमें तो सबको भेजना है। तो मैं सिर्फ एक के साथ ये पूरी प्रोसेस करूँगा, देन सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली जितने भी इस गूगल शीट्स में अभी पर्सन्स का डेटा मौजूद है और फ्यूचर में और भी जितने भी होंगे उनके साथ वो सेम प्रोसेस करता रहेगा। सीधी भाषा में मुझे सिर्फ एक बार Pabbly Connect को प्रोसेस करके बतानी है, देन वो प्रोसेस अपने आप फॉलो करता रहेगा सबके साथ, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे हमारे पास डिटेल्स आ गई हैं सारी की सारी, है ना, एडम स्मिथ, उनका ईमेल एड्रेस, उनका फ़ोन नंबर, ठीक है। अब हम चाहते हैं WhatsApp पे मैसेज सेंड करना पंद्रह मिनट पहले, ओके, किस किससे मीटिंग चालू होने के पंद्रह मिनट पहले। सो मीटिंग चालू होने के पंद्रह मिनट पहले हमें जो है मैसेज सेंड करना है, तो उसके लिए हमें पंद्रह मिनट पहले का टाइम चाहिए होगा, है ना, मीटिंग से। तो मीटिंग का स्टार्ट टाइम क्या है, है ना, ये रहा स्टार्ट डेट टाइम, ओके, ये स्टार्ट डेट टाइम है, इससे पंद्रह मिनट पहले का टाइम मुझे चाहिए। सो ऐसा करने के लिए मुझे क्या करना होगा, नीचे आना होगा, प्लस बटन पे क्लिक करके Pabbly Connect के ग्रेट फीचर का यूज़ करना होगा जिसका नाम है date time formatter, okay, date time formatter. Then action event पे क्लिक करके मुझे चूज़ करना होगा ऐड सब्सट्रैक्ट टाइम, क्योंकि मुझे टाइम को सब्सट्रैक्ट करना है, मतलब जो मेरा स्टार्ट डेट टाइम है उसके अंदर से पंद्रह मिनट माइनस करके एक टाइम निकालना है, ओके। कनेक्ट पे क्लिक करूंगा कनेक्शन के लिए, <clears throat> ओके, यहाँ पे एंटर डेट के अंदर मैं वो डेट एंटर कर दूंगा जब मेरा वेबिनार स्टार्ट होने वाला है। स्टार्ट डेट टाइम जो है ना मेरे वेबिनार का, वो मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगा, तो वो मुझे मिलेगा गूगल कैलेंडर से। ऑब्वियस सी बात है, जो मैंने आपको अभी दिखाया ये गूगल कैलेंडर से हमें जो डेटा मिला, ये वाला डेटा मुझे ऐड करना है इस ब्लैंक फील्ड में। <clears throat> कौन सी वाली, ये वाली ब्लैंक फील्ड में। तो ऐसा करने के लिए मुझे एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग से हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा हमारी एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजिली ऐड कर सकते हैं। कैसे, ब्लैंक फील्ड पर क्लिक किया तो नीचे हमारी जितनी भी प्रीवियस स्टेप्स हैं उन सभी का नाम आने लगा। तो मुझे पता है गूगल कैलेंडर से डेटा मिलेगा जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन है। क्लिक किया गूगल कैलेंडर पे, सारा डेटा मिल गया मुझे। अब मुझे स्टार्ट डेट टाइम ढूंढना है, ये रहा स्टार्ट डेट टाइम, इसको क्लिक करके मैंने यहाँ पे मैप कर दिया। एक्सप्रेशन क्या करना है, मुझे माइनस फिफ्टीन मिनट्स करने हैं, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा माइनस फिफ्टीन मिनट्स, ओके, है ना, सिंपल मैंने लिख दिया यहाँ पे माइनस फिफ्टीन मिनट, मिनट लिख देता हूँ खाली, ठीक है, सिंपल, है ना। <clears throat> ओके, सो अब आ जाता हूँ नीचे, इधर मैंने स्पेस गलत दिया, स्पेस नहीं देना, ठीक है, minus fifteen minute, okay. Then यहाँ से टू फॉर्मेट, किस फॉर्मेट में हमें डेटा चाहिए, तो मुझे जो डेटा चाहिए वो चाहिए Y Y M M D D वाले फॉर्मेट में, ओके, एक सेकेंड, ठीक है, ये रहा वाई वाई एम एम, नहीं नहीं वाई वाई एम एम नहीं है ये, नीचे आ जाता हूँ और, और नीचे और नीचे, ये रहा, ठीक है, Y Y M M D D ये वाले फॉर्मेट में मुझे डेटा चाहिए। आपको भी ये वाला सेलेक्ट करना है फॉर्मेट, क्यों करना है अभी आगे बताता हूँ, ठीक है। ये वाला फॉर्मेट हमने सेलेक्ट कर लिया। देन फ्रॉम फॉर्मेट के अंदर हमें चूज़ करना है जो ये वाला फॉर्मेट है, ओके। सो ये वाला फॉर्मेट मैं चूज़ कर लेता हूँ जस्ट अब भी जाके, ओके। सो ये वाला जो फॉर्मेट है हमारा वो ये वाला है, टी लगा है जिसके बीच में, यहाँ पे भी टी है, ठीक है। क्लिक करूँगा सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो इस फॉर्मेट में मुझे जो है डेट मिल जाएगी। माइनस फिफ्टीन मिनट्स हो गए हैं इस डेट के अंदर, है ना, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमें सक्सेसफुली जो है डेट मिल गई है, है ना। अब आ जाता हूँ नीचे, ये लेकिन हमें जो डेट मिली है ये यूटीसी फॉर्मेट में मिली है, है ना। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे जो टाइम है वो है 15, ओके, लेकिन यहाँ पे जो टाइम आ रहा है वो आ रहा है 9:15, ओके। ऐसा क्यों? क्योंकि ये वाली जो डेट है एक्चुअल में ये है वही टाइम, जो हमारा ये वाला टाइम है ना, ये वही टाइम है, लेकिन ये फॉर्मेट में है यूटीसी के, और हमारा जो ऊपर वाला फॉर्मेट था वो था IST, Indian standard time format, okay. So इसको हमें ऐसा ही रहने देना है। क्यों रहने देना है वो मैं अभी मैं आपको बता देता हूँ। आपको प्लस बटन पे क्लिक करके अब डिले लगाना है एक, है ना। Pabbly Connect का एक और ग्रेट फीचर है डिले, जो कि ये इस वर्कफ्लो को तब तक डिले कर देगा पंद्रह मिनट पहले तक, हमारी जो वेबिनार स्टार्ट होने वाला है उसके पंद्रह मिनट पहले तक इस वर्कफ्लो को डिले कर देगा। देन ये वर्कफ्लो वेबिनार स्टार्ट होने के पंद्रह मिनट पहले रन करेगा और सबको मैसेज सेंड कर देगा, है ना। दैट्स वाई डिले बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको लगाना है ना। डिले अंटिल पे क्लिक करना है और यहाँ पे हमें ये जो डेट मिली है पंद्रह मिनट पहले की, जो हमने यहाँ से माइनस पंद्रह मिनट करके ये वाली जो स्टार्ट डेट टाइम से पंद्रह मिनट पहले माइनस करके जो डेट निकाली है, इसको यहाँ पे मैप कर देना है, ओके। सो ये वाली डेट टाइम फॉर्मेटर से मिली हमें, ये करके हमने यहाँ पे मैप कर दी, सिंपल है ना। अब मैं आपको बताता हूँ कि मैंने ये वाला फॉर्मेट जो टू फॉर्मेट में जो मैंने सेलेक्ट किया था, ये वाला फॉर्मेट क्यों सेलेक्ट किया, क्योंकि डिले के अंदर यही वाला फॉर्मेट चाहिए रहता है, सपोर्ट यही वाला फॉर्मेट करता है, दैट्स वाई मैंने वहाँ पे वाला फॉर्मेट चूज़ करा। और यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं यूटीसी टाइम जोन ओनली, है ना, यहाँ पे यूटीसी टाइम जोन के अंदर ही, यूटीसी टाइम जोन अगर आपका डेट यूटीसी टाइम जोन में नहीं होगी तो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा, दैट्स वाई मैंने उसको यूटीसी टाइम जोन से में भी चेंज नहीं किया, ओके। समझ गए होंगे। अब आप क्लिक करता हूँ सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो ये सक्सेसफुली डिले हो गया है, है ना, डिले हो गया है। हमारे वेबिनार होने के पंद्रह मिनट पहले ये वर्कफ्लो स्टार्ट करेगा, ओके। जब ये स्टार्ट होगा, स्टार्ट होके यहाँ तक आएगा, तो अब मैं चाहता हूँ कि सभी को WhatsApp पे मैसेज सेंड हो। सो WhatsApp पे मैसेज सेंड करने के लिए हम चूज़ करेंगे थ्री सिक्सटी डायलॉग का। WhatsApp बाय 360 डायलॉग को सर्च करके हमने चूज़ कर लिया है। देन एक्शन इवेंट में हम चूज़ करेंगे सेंड टेम्पलेट मैसेज को। उससे पहले मैं WhatsApp बाय 360 डायलॉग के बारे में बता देता हूँ। इस एप्लीकेशन की हम हेल्प इसलिए ले रहे हैं क्योंकि WhatsApp से हम डायरेक्टली मैसेज सेंड नहीं कर सकते और WhatsApp की ऑफिशियल एपीआई का एक्सेस जिसके पास है वो है 360 डायलॉग। ओके, लेकिन ये Pabbly Connect का खुद का कोई टूल या फीचर नहीं है, ये एक थर्ड सॉफ्टवेयर है जिसको आपको खरीदना पड़ेगा। हम आपको एक जो है एक हम आपको फेवर ये कर सकते हैं कि हमारे थ्रू अगर आप इसे खरीदते हैं तो ये आपको एक बहुत ही रीजनेबल प्राइस में मिल जाएगा। बाय लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, ठीक है। कनेक्ट पे क्लिक करेंगे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए एपीआई की और डोमेन। सो एपीआई की और डोमेन हमें मिलेगा 360 डायलॉग के अकाउंट पे। तो क्लिक किया 360 डायलॉग पे, डैशबोर्ड ओपन हो गया, लेफ्ट हैंड साइड पे गया, WhatsApp अकाउंट्स पे क्लिक किया, देन लॉग इन कर लेता हूँ सक्सेसफुली अपने अकाउंट को, है ना। ओके ओके सो लॉग इन हो गया है जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा अकाउंट। और यहाँ पे ऑप्शन आने लगा है जनरेट एपीआई की का। तो जैसे ही मैं क्लिक करूँगा जनरेट एपीआई की पे, एक न्यू एपीआई की जनरेट हो जाएगी जिसको मुझे कॉपी करना है और यहाँ पे आके पेस्ट कर देना है। डोमेन के साथ भी सेम करके क्लिक करना है सेव पे और मेरा कनेक्शन हो जाएगा 360 डायलॉग के साथ। लेकिन एक बात बता देता हूँ कि इस एपीआई की को बार बार जनरेट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, एक ही बार जनरेट कीजिएगा और उसी एपीआई की का यूज़ जो है आप मल्टीपल एप्लीकेशंस में कीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं भी एक बार जनरेट कर चुका हूँ, दैट्स वाई पुराने कनेक्शन का ही यूज़ करूँगा। ओके, क्लिक कर दूंगा सेव पे। ओके, सो सेव पे क्लिक करने के बाद जो है 360 डायलॉग के साथ Pabbly Connect का जो कनेक्शन है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। ओके, जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड शो हो रहा है। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है टेम्पलेट की। तो ये मुझसे पूछ रहा है कि सर इनमें से कौन सी टेम्पलेट आप सेलेक्ट करेंगे। तो ये सारी टेम्पलेट्स मैंने खुद बनाई हैं अपने 360 डायलॉग के अकाउंट पे। चलिए आपको इंट्रोड्यूस करा देता हूँ। ये है मेरा 360 डायलॉग का अकाउंट और क्लिक करूंगा मैनेज टेम्पलेट्स पे। तो आज तक जितनी भी क्रिएट करी थी वो सारी टेम्पलेट्स मेरे सामने आ गई हैं, बहुत सारी क्रिएट करके रखी है मैंने। आप भी आपकी खुद की टेम्पलेट्स क्रिएट कर सकते हैं। जस्ट आपको क्लिक करना होगा ऐड टेम्पलेट पे और यहाँ पे कुछ बेसिक सी डिटेल्स ही आपसे मांगेगा। ये बेसिक सी डिटेल्स आपको यहाँ पे ऐड कर देनी है और अपने अकॉर्डिंग टेम्पलेट को सेट कर देना है। देन क्लिक करना है प्रीव्यू एंड सबमिट पे। जब आप क्लिक करेंगे प्रीव्यू एंड सबमिट पे तो ये अप्रूवल के लिए जाएगा पेरेंट कंपनी फेसबुक के पास। फेसबुक इस टेम्पलेट को 30 मिनट से लेके 48 आवर्स के बीच में अप्रूवल दे देगा। देन आप भी आपका बनाया टेम्पलेट यूज़ कर पाएंगे बिल्कुल <clears throat> आसानी से। <clears throat> ओके, सो आज मैं जिस टेम्पलेट का यूज़ करने वाला हूँ वो मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ।
मैंने उसको नाम दिया है Zoom reminder same day. Okay, so वो सबसे लास्ट में होगा क्योंकि जेड से है। ओके, उसका नाम फोर्थ पे जाऊंगा डायरेक्ट मैं। ओके, then यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जूम रिमाइंडर सेम डे नाम की टेम्पलेट। ओके, सो मैं ओपन करके दिखा देता हूँ टेम्पलेट एक्चुअल में होती क्या है। एक, अ, मैं आपको सीधी भाषा में बताऊँ तो एक तरीके का एक मैसेज होता है जिसको आपने पहले से टाइप करके रखा हुआ होता है और जब भी आपको ज़रूरत पड़ रही होती है आप उसको सेलेक्ट करके सेंड कर रहे होते हैं। <clears throat> तो ये मैसेज मैंने पहले से टाइप करके रखा है, जैसे कि आप देख रहे हैं, hello one today is day, this is a reminder that two webinar is set to begin within the next three, it will start at sharp four, follow the link below to join the webinar. 5, notice please save this number in your contact to make the above link clickable. Thank you team Pabbly. अब आपको मैसेज तो समझ में आ गया होगा, लेकिन आप सोच रहे होगे ये 1, ये 2, ये 3, ये 4, ये 5 क्या है? तो ये है वेरिएबल्स। ये करली ब्रैकेट्स में जो 1 लिखा है ये वेरिएबल है। हेलो के बाद जो है हमारे अटेंडी का नेम आएगा, जो हमारा कस्टमर यूजर है जो अटेंड करने वाला है हमारा वेबिनार, उसका नाम आएगा। और ऑब्वियस सी बात है उसका नाम चेंज होगा, है ना, सेम नाम नहीं होगा सबका, हर अलग, हर इंसान का अलग नाम होगा। That's why मैंने इसको वेरिएबल बनाया। आपके अकॉर्डिंग जो भी मैसेज में आपके वर्ड्स चेंज होने वाले हैं उनको आप वेरिएबल बना दीजिए। जैसे कि this is a reminder that, यहाँ पे हमारे वेबिनार का नाम stock market webinar is set to begin within the next 15 minutes. Okay, यहाँ पे 15 मिनट्स आ जाएगा। It will start at sharp, यहाँ पे जो भी स्टार्ट टाइम है हमारे वेबिनार का वो आ जाएगा। Follow the link below to join the webinar, यहाँ पे लिंक आ जाएगी वेबिनार की, है ना। और ये जो मैंने लगाया please save this number in your contacts to make the above link clickable, ये मैंने अपनी टेम्पलेट में आ, इसीलिए लगाया है क्योंकि WhatsApp पे जब नए नंबर से मैसेज जाता है तो जो लिंक्स होती हैं वो क्लिकेबल नहीं होती जब तक आप उस नए नंबर को सेव नहीं करते अपने मोबाइल फ़ोन में। ओके, सो कई लोगों को ये बात नहीं पता होती है, तो उन लोगों के लिए हमने ये नोट लगाया है हमारी टेम्पलेट में ही, ताकि वो अपने, अ, जो मैसेज गया है उस नंबर से उस नंबर को सेव कर लें तो उनके पास जो वेबिनार की लिंक गई है वो क्लिकेबल हो जाए। आप भी टेम्पलेट बनाते वक्त ये नोट लगाना मत भूलिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं जूम रिमाइंडर समडे नाम की टेम्पलेट को चूज़ कर लेता हूँ। चल के अपने Pabbly Connect में यहाँ पे सर्च करूँगा जूम रिमाइंडर सेम डे, ये रही, ठीक है। सर्च करके मैंने चूज़ कर लिया, <clears throat> सिंपल। देन लैंग्वेज कोड को वैसा का वैसा रहने देंगे, नेम स्पेस को वैसा का वैसा रहने देंगे। रेसिपिएंट मोबाइल नंबर के अंदर हमें ऐड करना है मोबाइल नंबर अटेंडी का। तो मोबाइल नंबर कहाँ से मिलेगा अटेंडी का? गूगल शीट्स में सारी डिटेल्स हैं अटेंडीज़ की। ये रहा मोबाइल नंबर, और जो हमें मोबाइल नंबर मिलेगा गूगल शीट से, लेकिन गूगल शीट से जो डेटा मिला था वो था अरे फॉर्मेट में, और इटरेटर से हमने सिंपल फॉर्मेट में किया था। तो ये रहा हमारे पास मोबाइल नंबर, ठीक है, ये मिल गया, मैप कर दिया। नीचे साफ साफ दिया है कंट्री कोड होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज मैसेज सेंड नहीं होगा। तो यहाँ पे हम कंट्री कोड लगा देते हैं प्लस नाइन वन, क्योंकि पहले से नंबर में ऐड नहीं है कंट्री कोड। ये हम मैनुअली इसलिए लिख सकते हैं क्योंकि कंट्री कोड हर प्रोसेस में सेम ही रहेगा, कंट्री कोड बार बार चेंज नहीं होता। और फ़ोन नंबर हमने मैप किया है क्योंकि फ़ोन नंबर सबका अलग अलग हो सकता है, हो सकता है क्या है, होता ही है, ओके। और सबको अलग अलग फ़ोन नंबर होगा तो हर प्रोसेस में वो चेंज होगा, दैट्स वाई मैंने इसको मैप किया है, है ना, क्योंकि अगली बार जब किसी दूसरे का नंबर होगा तो सॉफ्टवेयर उसको ऑटोमेटिकली यहाँ पे मैप कर देगा, क्योंकि मैंने अभी इसको मैप किया है, दैट्स वाई मैप करना इंपॉर्टेंट है। Body field one two three four five, okay, तो ये क्या है, ये वेरिएबल्स वाली बॉडी फील्ड है, जैसे कि मैंने यहाँ बनाई one two three four five, one two three four five. अगर मैं यहाँ पे दस वेरिएबल्स बनाता तो यहाँ पे दस ब्लैंक फील्ड्स आती हैं, ओके। अभी यहाँ पे पाँच ही हैं तो इनके अंदर भी मैं डेटा मैप कर देता हूँ। बॉडी फील्ड वन में एग्जाम्पल दिया है, साफ साफ नाम मैप होगा, हेलो के बाद नाम मैप होगा, ऑब्वियस सी बात है, तो यहाँ पे नाम मैप कर देंगे हम, ओके। इटरेटर बाय पैबली पे क्लिक करके एडम स्मिथ। बॉडी फील्ड टू के अंदर वेबिनार नेम आएगा, ओके। सो वेबिनार का नाम हमें गूगल कैलेंडर से मिल जाएगा, क्लिक किया गूगल कैलेंडर को, ओके। ये रहा webinar for stock market, okay, webinar for stock market. यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं, this is the reminder that webinar for stock market webinar is set to, है ना, वगैरह वगैरह, ठीक है। और वेबिनार दो दो बार हो गया, है ना, सॉरी। बॉडी फील्ड टू मैंने अपने वेबिनार के नाम में एक बार वेबिनार जोड़ दिया, दैट्स वाई दो बार हुआ। अगर आप जो है नाम नहीं भी जोड़ेंगे वेबिनार का तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बॉडी फील्ड थ्री के अंदर यहाँ पे हमें क्या लिखना है देख लेते हैं हमारे जाके, begin within the next fifteen minutes, okay, next fifteen minutes, तो यहाँ पे हम लिख देंगे मैनुअली फिफ्टीन मिनट्स, ओके। ऐसा मैनुअली मैंने इसलिए लिखा क्योंकि ये हर मैसेज में सेम ही रहेगा, सबको मैसेज पंद्रह मिनट पहले जाएगा तो फिफ्टीन मिनट्स वाला जो पार्ट है वो सबके मैसेज में सेम रहेगा, ओके। बॉडी फील्ड फोर के अंदर हमें क्या करना है, बॉडी फील्ड फोर में it will start at sharp, जो हमारा टाइमिंग है जो हमने मीटिंग क्रिएट किया है three P M, okay, so इसमें हमें लिख देना है three P M, three P M, okay, simple. और यहाँ पे बॉडी फील्ड फाइव के अंदर हमें जो है मीटिंग की लिंक लगा देनी है, ओके। सो मीटिंग की लिंक हमें मिलेगी गूगल कैलेंडर से, नीचे आ जाएंगे और ये जो हैंग आउट लिंक है यही हमारी मीटिंग की लिंक है, क्लिक करके इसको यहाँ पे मैप कर दिया, सिंपल, ओके, ठीक है। देन आऊँगा नीचे और क्लिक करूंगा save and send test request पर। तो जैसे ही मैं save and send test request पर क्लिक करूंगा एक टेस्ट मैसेज जो है सेंड हो जाएगा इस WhatsApp नंबर पे, जो कि इस बात का गवाह होगा कि आपका Automation सेट हो गया। तो इसका WhatsApp नंबर मैंने अपने पास ओपन करके रखा है, ये जो नंबर मैंने यहाँ पे ऐड किया है इसका, ताकि आपको दिखा सकूँ मैसेज। क्लिक किया save and send test request पे, Successfully save and send test request पे क्लिक करने के बाद तुरंत मैसेज आ गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं, hello Adam Smith, today's day this is a reminder that webinar of stock market webinar is set to begin within the next 15 minutes. It will be start at sharp 3 PM. Follow the link below to join the webinar. ये लिंक रही हमारे वेबिनार की नोट जो कि मैंने लगाया था। Thank you team Pabbly. एकदम परफेक्टली मैसेज आया है और ये एक टेस्ट मैसेज है, इसका मतलब ये कि हमारा ऑटोमेशन सक्सेसफुली सेट हो गया है। अब इस गूगल शीट्स में जितने भी लोग, लोग मौजूद हैं उन सभी को ऑटोमेटिकली 24 तारीख को दो बज के पैंतालीस मिनट पे ऑटोमेटिकली उनके WhatsApp पे जितने भी WhatsApp नंबर हैं इन सभी पे ऑटोमेटिकली एक मैसेज जो है इस तरह का मैसेज मिल जाएगा। उसके आगे उनका नाम होगा, है ना, और यहाँ पे जो है टाइम ये सब यही रहेगा और ये लिंक भी यही रहेगी। ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी। अब आपको कुछ भी नहीं करना, जस्ट सेव पे क्लिक कर देना है और बस वेट करना है तारीख का, और ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली उस दिन ये वर्कफ्लो रन करेगा, ये वर्कफ्लो रन करेगा और आपकी गूगल शीट्स में जितने भी कॉन्टैक्ट्स मौजूद होंगे, जिनके भी नंबर्स आपने ऐड किए होंगे, उन सभी को उनके WhatsApp पे किस तरह का मैसेज सेंड कर देगा। ओके, ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.